प्रोजेक्ट का जिम्मा भी रमजान कादिरफ को सौपा गया है खौफ का नाम है कादिरा देह्शत का नाम है कादिरा डर का नाम है कादिरा इसलिए जब कहीं कोई खत्रा ये अपने घर की छट पर ही फल और सब्जियां उगाते हैं महीने का 40 से 50 अजार कमाते भी हैं इनसे सीखना है तो फ्रीडम आपको अभी डाउनलोड करो पैदा होता है तो पोतेन उस खत्रे को समालने का जिमा कादिरा अब को सौप देते हैं और एक बार फिर यही हुआ है डॉन बास का वो पूरा इलाखा जहां पत्ता भी पोतेन के अजाज़त के बेना नहीं हिलता है डॉन बास जो कभी इलाखा तो योकरेम का था लेकिन अब वहां पोतेन की फोजें बहुत गहराई तक अपनी जणे जमा चुकी है उसी डॉन बास के अंदर अब पुतेन के खिलाफ विद्रोव करने वाले जैलेंस्की के समर्थकों को अब पुतेन सीधे चेचन्या शिफ्ट कर रहे है आखिर क्या है पुतेन का ये चेचन्या प्लैन जिसने दूर दूर तक योकरेम के अंदर कादिरफ के दैशत पैदा कर दी है दुनिया के एक बहुत ही बड़ी खबर ये भी है कि क्यूबा के प्रेसिडेंट मॉस्को पहुँच चुके है योकरेन और रूस के बीच जारी इस युद में आखिर क्यूबा की एंट्री क्यों बहुत ज्यादा महत्तुपोण है ये बात आप तब समझ पाएंगे जब आप देखेंगे क्यूबा का ये नक्षा दरसल क्यूबा की लोकेशन अमेरिका के बिलकुल करीब है बाइडन की नाग के नीचे क्यूबा के अंदर क्या पोतेन कोई बहुत बड़ी साजिश का प्लान कर रहे है जिस बात के लिए अमेरिका के बुद्ध जी भी बार बार बाइडन को चेतावनी दे रहे थे क्या अब वो होने वाला है क्या 1962 का क्यूबा मिसाइल संकट अब साट साल के बाद दोहराया जाने वाला है पूरा एतिहास भुगोल हम आपको समझाने वाले हैं लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे कादिरफ के उस खौफ की जिसने पूरे योक्रेन की फौचों को कपा दिया है अब ब्रदी अब आप कादिरफ अपना हर खौखार और क्रूर प्लान अपने टेलिग्राम चैनल पर पूस्ट करता है जसमें करीब 3 मिलियन मेंबर्स मौझूद है खेर सौन के अंदर नाइपर नदी का योक्रेन से 60 इलाका खाली करने के बाद यानि यहां से रूस की सेना का सरिंडर होने के बाद कादिरफ पोरी तरह परिशान और दोखी है इसलिए अपने मानसिक पीड़ा को दूर करने के लिए कादिरफ टेलिग्राम पर बेहत खतरनाक संदेश भीज रहा है